नमस्कार, welcome my youtube channel. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कक्षा 5हिन्दी vatika कार्यपुस्तिका से पाठ 9 तीन सवाल, पाठ 10 चेतक की वीरता, पाठ 11 मैं और हॉकी। इन पाठों में जो भी वर्क दिया गया है उसके लिए हम कंप्लीट करेंगे। इसमें पर्यायवाची शब्द हैं, विलोम शब्द हैं, तुकांत वाले शब्द हैं इत्यादि आपके लिए प्रश्न मिलेंगे जो आगामी यूपी टेट और सुपर टेट के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो करते हैं प्रारंभ। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को फुल वॉच करें। इसमें पाठ 9 दिया है, तीन सवाल। यहाँ राजा के तीन सवाल थे, बहुत ही अच्छी कहानी स्टोरी है, आपने पढ़ी होगी तो। तो यहाँ देख लेते हैं पहला सवाल इसमें क्या दिया है। नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ सरल भाषा में लिखना है। जैसे कि क्षमा के लिए हम दूसरे रूप में माफ करना भी कहते हैं, वैसे ही अभिवादन के लिए हम श्रद्धापूर्वक किया गया नमस्कार या फिर वंदना कह सकते हैं। चेतना के लिए समझ या जानना इत्यादि। अचकचाना का अर्थ होता है घबराना, मुग्ध का अर्थ होता है मोहित, अपशब्द का अर्थ होता है अशुभ शब्द। क्वेश्चन संख्या 2 देखेंगे। यहाँ निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, अपने सवालों के उत्तर पाने के लिए राजा ने क्या घोषणा करवाई थी? ठीक है, तो इसका जो आंसर है वो यहाँ पर हम ये अंकित करेंगे। राजा ने अपने राज्य में घोषणा करवाई, जो भी इन तीन सवालों का उत्तर देगा उसे यथेष्ट पुरस्कार दिया जाएगा। यहाँ पर ये अंकित कर देना है। नेक्स्ट प्रश्न है कि राजा जब साधु से मिलने गए तब साधु क्या कर रहे थे? तो इसका जो आंसर है वो साधु अपने कुटिया के बाहर सामने जमीन खोद रहे थे। गा है, साधु के अनुसार सबसे सही समय क्या है? इसका जो आंसर है सबसे सही समय वही होता है जब हमारे पास किसी भी तरह की शक्ति होती है। गा है, साधु के अनुसार सबसे महत्व का आदमी कौन है? इसका जो आंसर है सबसे महत्व का आदमी वह होता है जिसके साथ हम होते हैं। क्वेश्चन है, राजा ने घायल व्यक्ति के साथ क्या किया? तो इसका जो आंसर है राजा ने उसके घाव पर घाव धोकर पट्टी बांधी थी या पट्टी की थी। नेक्स्ट प्रश्न है, साधु के अनुसार जीवन की सफलता किसमें है? तो इसका जो आंसर है हमें जीवन इसलिए मिला है कि दूसरों के काम आए, इसी में जीवन की सफलता है। इसके बाद हम नेक्स्ट पेज पर पहुंचेंगे तो पहला सवाल आपको यहाँ मिलेगा, विलोम शब्द लिखना है। जैसे शत्रु का मित्र होता है वैसे ही अपमान का सम्मान हो जाएगा, निश्चित का अनिश्चित हो जाएगा, ज्ञान का अज्ञान हो जाएगा, चेतन का अचेतन हो जाएगा, महल का झोपड़ी हो जाएगा। वहीं सफलता का असफलता, आवश्यक का अनावश्यक, अववादन का अलविदा, पास का दूर और संध्या का सुबह या फिर ऊषा कह सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मान प्रत्यय, ठीक है, ये आपका प्रत्यय है जो शब्द के जो है पीछे लगता है उसे हम प्रत्यय कहते हैं, और जो शब्द से पहले लगता है उसके लिए हम उपसर्ग कहते हैं। यहाँ पर प्रत्यय जोड़कर हमें क्या करना है, शब्द बना देने हैं। जैसे कि यदि मान में हम प्रति जोड़ दें तो क्या प्रतिमान हो जाएगा, वहीं अभी मैं अभी जोड़ दे तो अपमान हो जाएगा, मेहमान हो जाएगा, अपमान हो जाएगा। इस तरह से ये शब्द बन जाएंगे। इन्हीं में आप देखेंगे तो यहाँ उपसर्ग लगा हुआ है, अभी, मह, अप, ये उपसर्ग कहलाते हैं। अब हम चलते हैं इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नीचे दिए गए तुकांत शब्द लिखना है, शब्दों के तुकांत शब्द लिखना है। जैसे पहला शब्द है महल, महल का हम पहल लिख देंगे, सबसे का कब से लिख देंगे, हवा का दवा लिख देंगे, सुलाया का रुलाया और ध्यान का ज्ञान अंकित कर देंगे। इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। प्रश्न संख्या छह, नीचे दिए गए शब्दों को सही क्रम में रखकर वाक्य बनाना है। पहला वाक्य हम देख लेते हैं यहाँ पे कि जो वाक्य बनेगा वो देखेंगे, एक दिन उसके मन में तीन सवाल उठे, यही आगे पीछे लिखा हुआ है। सेकंड है, किसी कार्य को करने का सही समय कौन सा होता है। गा है, सबसे आवश्यक कार्य कौन सा है। इसके बाद घा है, ठीक समय पर कार्य पूरा करने का यही एक सही तरीका है। नेक्स्ट प्रश्न है कि आपने कहानियों में राजा के बारे में सुना और पढ़ा होगा, आपके अनुसार एक राजा में क्या क्या गुण होना चाहिए वो यहाँ पर अंकित करना है। जैसे न्याय करने वाला हो, आम नागरिक की बात सुनने वाला हो, जनता की सेवा करने वाला हो, किसी भी विपत्ति में सूझबूझ से कार्य करने वाला राजा बन सकता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है इस पाठ का, वे हर दिन पाठशाला, ठीक है, मैं हर दिन पाठशाला जाता हूं, ये तो वाक्य है। अब हमें करना क्या है इस वाक्य में, जो मैं दिया है यहाँ पर कर्ता, इसकी जगह पे हमें कर्ता तुम, आप, वह, वे शब्द लिखकर ऊपर दिया गया वाक्य लिखना है। जैसे पहला तुम, इस वाक्य में तुम के लिए हम जोड़ेंगे तो यहाँ तुम रोजाना पाठशाला जाते हो, ठीक है। इसी प्रकार आप रोजाना पाठशाला जाते हो, वह रोजाना पाठशाला जाता है, वे रोजाना पाठशाला जाते हैं, इस तरह से हम लिख लेंगे। आप पाठ दस देखेंगे, चेतक की वीरता, जो दिनांक लिखा हुआ है यहाँ पर डेट अंकित कर देंगे। उसके बाद हम चलेंगे, जो पहली पंक्ति आपके लिए मिलेंगी किताब में देखते हुए, कविता को पढ़ते हुए इन लाइनों को पूरा कर देना है। जैसे कि रण बीच चौकड़ी भर भर कर चेतक बन गया निराला था, राणा प्रताप के घोड़े से पड़ गया हवा का पाला था, गिरता ना कभी चेतक तन पर राणा प्रताप का कोड़ा था, रहा अरे, ठीक है, वह दौड़ रहा अरे मस्तक पर या आसमान पर घोड़ा था, जो तनक हवा से बाघ हिली लेकर सवार उड़ जाता था, राणा की पुतली फ्री नहीं तब तक चेतक मुड़ जाता था।
इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट प्रश्न तरफ। नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ सरल भाषा में यहाँ पर लिख देना है। जैसे कि तन का शरीर होता है वैसे ही पाला। पाला एक तो ठंड के मौसम में एक बर्फ पड़ जाती है, उसको भी पाला कहते हैं। सेकंड, किसी के साथ प्रतियोगिता हो जाना या उससे पाला पड़ गया तो इसको भी हम पाला कहते हैं। पुतली कहते हैं आंख का जो मध्य भाग काला वाला होता है उसे हम पुतली कहते हैं। भयानक का डरावना होता है, भाला का लोहे का नुकीला अस्त्र होता है बना हुआ। इसके बाद प्रश्न संख्या तीन देखेंगे, पाठ की कविता पर आधारित प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर देना है। प्रश्न संख्या गा देखेंगे यहाँ पे, तो राणा प्रताप के घोड़े का क्या नाम था? इसका जो आंसर है वो है चेतक। खा है कि हवा के हिलने पर चेतक कैसी प्रतिक्रिया देता था? इसका आंसर हो जाएगा सवाल लेकर वह उड़ जाता था। चेतक किस प्रकार का अपना कौशल दिखाता था? इसका आंसर है भालों में अपना कौशल दिखलाता था। चारों तरफ भाले चलते थे तब भी वो निकल जाता था वहां से। चेतक के किस रूप को देखकर बैरी समाज दंग रह गया? इसका जो आंसर है वो है उसकी जो घायल अवस्था देखकर जो समाज था वो दंग रह गया था। चेतक की वीरता, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। चेतक की वीरता कविता के रचयिता कौन थे? तो इसका जो आंसर है वो है श्याम नारायण पांडे। ये जो है ये कविता उन्होंने रची है। प्रश्न संख्या नीचे पांच है। तीन तीन पर्यायवाची शब्द यहाँ पर देखेंगे, लिखना है। जैसे घोड़ा के उन्होंने बताया है कि घटक हो, घोटक होता है, अश्व होता है, तुरंग होता है। उसी प्रकार हवा का देखेंगे तो वायु हो जाएगा, समीर, अनिल। नदी का तरनी, सरता, तटनी। बादल का जलधर, जलद, मेघ। हरे का केसरी, नाहर, सारंग। दुश्मन, बैरी का शत्रु और विपक्षी। अब हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नीचे दिए गए शब्दों के तुकांत शब्द यहाँ पर लिखना है। जैसे हवा का दवा हो जाएगा और लहर का नहर हो जाएगा, बाघ का आग हो जाएगा, भाला का नाला हो जाएगा, टापू का कांटो हो जाएगा, समाज का आवाज हो जाएगा, रंग का भंग हो जाएगा। इस तरह से हम ये तुकांत शब्द अंकित कर लेंगे। इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट प्रश्न तरफ। यहाँ प्रश्न संख्या आठ देखेंगे। नीचे लिखे शब्दों को सही क्रम में रखकर वाक्य बनाइए। यहाँ देखेंगे पहला जो क्रम दिया गया है यहाँ पर इसको हम सही करके लिखेंगे। राणा प्रताप का कोड़ा था। सेकंड है बन गया चेतक निराला था। चेतक घोड़ा बहुत बहादुर था। इसके बाद हम चलेंगे महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम चेतक था। स्त्रीलिंग शब्द लिखना है यहाँ पे, जैसे घोड़ा का घोड़ी हो जाएगा वैसे ही गिरता का गिरती, उड़ा का उड़ी, गया का गई, दौड़ा का दौड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, महाराणा प्रताप किस वंश से थे? इसका आंसर हो जाएगा सिसोदिया राजपूत। इसके अलावा अपने पास के पुस्तकालय में जाकर राणा प्रताप से संबंधित जानकारी प्राप्त करके उसको लिखना है यहाँ पे। और इसके बाद हम देखेंगे पाठ आपका ग्यारह, मैं और हॉकी। यहाँ पर हमारा राष्ट्रीय खेल क्या है, इस खेल के विषय में अपनी जानकारी यहाँ पर साझा करना है। तो यहाँ आप अधिक से अधिक जानकारी साझा कर सकते हैं, जैसे कि हमारा राष्ट्रीय खेल क्या है, हॉकी है। और हॉकी के बारे में हम लिख सकते हैं कितने खिलाड़ी यहाँ पर खेलते हैं। इस खेल में ओलंपिक प्रतियोगिताओं में भारत प्रायः विजय होता आया है।
नेक्स्ट है कि शुद्ध वर्तनी के सम्मुख बने गोले में सही का टिक करना है। जो भी शुद्ध वर्तनी का शब्द लिखा हुआ है उसी पे हमें टिक कर देना है। जैसे यहाँ पे पहला शब्द आप चार शब्द दिए गए हैं प्रतियोगिता के संबंधित में, तो जो यहाँ पर सही है उस पर हम टिक करेंगे। यहाँ देखेंगे तो ये बारह सही है प्रतियोगिता, इस प्रकार अंतर्राष्ट्रीय सही है, और लास्ट में यहाँ देखेंगे सुप्रसिद्ध पे सही का निशान हमने टिक किया है, ये वाला सही है। इसका नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित देशों का उनकी राजधानी के साथ मिलान करना है, तो यहाँ हम मिलान कर देंगे। जैसे नीदरलैंड है, इसकी राजधानी देखेंगे तो एम्स्टर्डम है। पाकिस्तान की राजधानी देखेंगे तो इस्लामाबाद है। इंग्लैंड की राजधानी देखेंगे लंदन है, और फिनलैंड की राजधानी देखेंगे तो हेलसिंकी है। डेनमार्क की राजधानी देखेंगे तो कोपेनहेगन है। इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। यहाँ देखेंगे दिए गए विकल्पों के आधार पर रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। जैसे कि मेजर ध्यानचंद दिया गया है, इसी प्रकार सचिन तेंदुलकर और पीटी उषा, मिल्खा सिंह, राहुल द्रविड़, शोएब अख्तर। तो पहला जो प्रश्न है, क्रिकेट के मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर को कहते हैं। यहाँ सचिन तेंदुलकर फिल करेंगे। सेकंड है भारतीय धावक जिन्हें फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है, मिल्खा सिंह थे। भारतीय महिला धावक जिन्हें उड़न परी के कहते हैं, पीटी उषा थी। और भारतीय क्रिकेट टीम में द वॉल नाम से प्रसिद्ध खिलाड़ी राहुल द्रविड़ थे। शोएब अख्तर राहुल रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से जाने जाते हैं, यह प्रसिद्ध हैं। और इसके बाद मेजर ध्यानचंद हॉकी के जादूगर के नाम से प्रसिद्ध है। इनका जो जन्म है वो लखनऊ में हुआ था और इनके नाम से एक स्टेडियम भी लखनऊ में स्थापित किया गया है। प्रश्न संख्या पाँच देखेंगे, निम्नलिखित पहेली में खेलों के नाम छिपे हैं, उन्हें ढूंढकर यहाँ पर लिखना है। जैसे कि क्रिकेट है, फुटबॉल है, बैडमिंटन है, हॉकी है, मुक्केबाजी है, कबड्डी है, खो खो। लास्ट वाला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर हमें सही जोड़े बनाना है। जैसे कि सही जोड़े मिलाइए, बाघ है पहला, बाघ जानते होगे, तो ये हमारा क्या है, ये हमारा है राष्ट्रीय पशु। सेकंड आप देख रहे हैं तो यहाँ पर आपके लिए जो है मोर मिल जाएगा, ठीक है, मोर, मोर क्या है हमारा, ये है हमारा राष्ट्रीय पक्षी। इसके बाद हम देखेंगे राष्ट्रीय ध्वज को हम तिरंगा कहते हैं, यहाँ पे तिरंगा के लिए राष्ट्रीय ध्वज यहाँ पर अंकित कर देंगे। अब आता है हमारा अशोक चिन्ह, ये वाला जो अशोक की लाट से लिया गया है, तो इसके लिए हम राष्ट्रीय प्रतीक कहते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कमल, कमल हमारा जो है राष्ट्रीय फूल है। और उसके बाद देखेंगे हॉकी, हॉकी हमारा जो है राष्ट्रीय खेल है। इस तरह से हम ये मिलान करेंगे। आशा करते हैं जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार।